Welcome to the box office collection show with AJAY YADAV. दोस्तों, आपने sarfarosh तो देखी होगी। रिसेंटली में इस फिल्म को रिलीज हुए हो चुके हैं 25 साल और आज के वीडियो में हम बात करेंगे फिल्म sarfarosh का box office collection, budget, verdict और फिल्म से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें यानी unknown फैक्ट। तो उसके लिए भी एक लाइक और सब्सक्राइब बनता है। दोस्तों, sarfarosh एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी जिसके स्टार कास्ट में थे aamirkhan, Naseeruddin Shah, Sonali Bendre, Mukesh ऋषि और प्रदीप रावत। फिल्म की स्टोरी, फिल्म को प्रोड्यूस और फिल्म को डायरेक्ट किया था जॉन मैथ्यू ने। वहीं फिल्म का म्यूजिक था जतिन और ललित का। इसके साथ ही फिल्म के गाने लिखे थे समीर ने। फिल्म को रिलीज किया गया था बॉक्स ऑफिस पे 30 अप्रैल 1999 को, तकरीबन 220 स्क्रीन पे। बात करते हैं फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, तो फिल्म ने अपना डे वन पे कमाई की थी 83 लाख रुपीस की। वहीं फिल्म का first week box office collection था 4.5 करोड़ रुपए और फिल्म ने कमाई की थी इंडिया में नेट 18 करोड़ रुपए। साथ ही फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन था 33 करोड़ रुपए। इस फिल्म का बजट था 8 करोड़ रुपए और फिल्म को बॉक्स ऑफिस पे हिट की verdict मिली थी। दोस्तों, ये फिल्म 1999 की पांचवी हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म थी और फिल्म की imdb rating आज के डेट में 8.1 है आउट ऑफ 10। अब बात, बात करते हैं फिल्म के अवार्ड्स के बारे में। दोस्तों, इस फिल्म के लिए जॉन मैथ्यू को नेशनल अवार्ड मिला था। इसके साथ ही फिल्म को 5 फिल्म फेयर अवार्ड और एक आईफा अवार्ड भी मिला था। अब बात करते हैं फिल्म से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें यानी unknown फैक्ट, तो उसके लिए भी एक लाइक और सब्सक्राइब बनता है। फैक्ट नंबर 1, sarfarosh फिल्म का प्रोडक्शन स्टार्ट हुआ था 1992 में और फिल्म का प्रोडक्शन कंप्लीट होने में तकरीबन 7 साल का वक्त लग गया। इस फिल्म के लिए जॉन मैथ्यू ने काफ़ी अच्छी खासी रिसर्च की थी। फैक्ट नंबर 2, ये फिल्म aamirkhan और नसीरुद्दीन शाह की साथ में दूसरी फिल्म थी और इससे पहले दोनों होली नाम की फिल्म में नजर आ चुके थे जो कि बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुई थी 1984 में। फैक्ट नंबर 3, ये फिल्म नवाजुद्दीन सिद्दीकी की पहली फिल्म थी और, और इस फिल्म में उन्होंने एक छोटा सा रोल प्ले किया था जो आजकल सोशल मीडिया पर दिखाया जाता है। फैक्ट नंबर 4, इस फिल्म का रीमेक बाद में कन्नड़ और तेलुगु में बनाया गया। कन्नड़ रीमेक का नाम था सत्यमेव जयते और तेलुगु रीमेक का नाम था अस्त्रम। फैक्ट नंबर 5, ये फिल्म डायरेक्टर जॉन मैथ्यू पहली फिल्म थी जो उन्होंने बनाई थी। फैक्ट नंबर 6, ये मुकेश ऋषि की पहली ऐसी फिल्म थी जिसमें उन्होंने पॉजिटिव रोल प्ले किया था। फैक्ट नंबर 7, फिल्म का एक गाना होश वाले को खबर आज भी जगजीत सिंह के क्लासिक सॉन्ग माना जाता है। फैक्ट नंबर 8, ये aamirkhan की पहली ऐसी फिल्म थी जिसमें उन्होंने पुलिस ऑफिसर का रोल प्ले किया था। इससे पहले बाजी रिलीज हुई थी और बाजी में वो कमांडो थे और, और इस फिल्म के बाद तलाश में वो पुलिस ऑफिसर बने थे। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा स्पेशल वीडियो फिल्म sarfarosh पे। तो क्या आपने sarfarosh देखी है? क्या कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मिलते हैं किसी और फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन या फिर किसी लेटेस्ट जानकारी में। जब तक के लिए बने रहिए, देखते रहिए the box office collection show with AJAY YADAV. Thanks for watching.